आज explain कर रहा है 2019 में रेलीज हुई एक रश्या नूवी Son of a Rich रश्या के सबसे अमीर आदमी की एक बिगडी हुई उलाद ग्रिशा जो अपना साला टाइम नाइट क्लब, पाटीज, लोगों को परिशान करने में और रूस तोड़ने में बीदाता रहता है ग्रिशा इतना जाला अमीर है कि वो दूसरों को अपने सामने कुछ नहीं समझता ग्रिशा एक रात को एक लड़की को परिशान करने के बाद में सड़क पर अपनी लगजरी कार अंधा दुन चला रहा था और ग्रिशा के फादर जो उससे खुद परिशान थे अपने एक पुलिस ओफिसर दोस्त के साथ आते हैं और पुलिस ओफिसर ग्रिशा के फादर को बताता है कि तुम्हारा बेटा इतना जादा विगड़ गया है कि वो एक ट्रैफिक पुलिस में को सड़क पर आधी रात को घसीरता रहा और अब वो होस्पिटलाइज़ हो गया है इसका कुछ करो नहीं तो ये पूरी तरह से बिगड़ जाएगा ग्रिशा के फादर उसको कीच के बाहर लाते हैं और बहुत चिलाते हैं लेकिन ग्रिशा उनके सामने सिग्रेट पीने लगता है क्योंकि ग्रिशा को मन में ये लगता था कि वो उसका एकलोता बेटा है इसलिए उसका फादर डांटने के अलावा कुछ कर नहीं सकता गृषा के फादर परिशान होके वहाँ से चले जाते हैं और गृषा को सुधारने के लिए अपनी एक फिमेल फ्रेंड एनस्टीशिया के पास जाते हैं जो कि एक TV प्रब्यूसर थी वो गृषा के डैड को अपने एक फ्रेंड जो की हॉरर मुवी में और सैट गृषा के फादर लिव को अपने बेटे के बारे में बताते हैं और उसको दोधारने के लिए कुछ प्लान करने को कहते हैं एक रात को गृषा पार्टी करके लोड़ता है तो वो देखता है कि उसकी लक्षरी कार को एक वैन ले जा रही होती है तो वो उसके पीछे गृषा को पीछे से कोई शूट कर देता है जिसकी वज़े से वो बेहोस हो जाता है गृषा अगली सुबह जब उठता है तो वो अपने आपको घोड़ों के अस्तबल में पाता है तब भी वहाँ पे एक आदमी गृषा को पकड़के बाहर ले जाता है और उसको लाते मार करने लगता है वो आदमी कहता है कि कल रात को मैंने तुम्हें घोड़े तयार करने के लिए कहा था तुमने तयार क्यों नहीं किया तो गृषा को बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा था कि ये क्या चल रहा है आट्यूं ग्रिशा को अस्तबल के अंदर लिके जाता है। जहां कॉल वगयरा क्या होता है मुझे तो कुछ नहीं पता। चुक्च आप गोड़ा तयार कर ले नहीं तो और चाबू के खानी पड़ेगी। गृशा को कुछ समझ में नहीं आता तो वह वहाँ से भागने लगता है और कहता है कि पुलिस को कॉल करो। गृशा भागता होगा देखता है कि पूरा यहाँ पर 18th century के गाउगा महाल है और पिलाल उसको ऐसा लगता है कि रशिया के किसी गाउग में वो आ गया है इसलिए वो यहाँ से भागने की कोसिस करता है और भागते-भागते गृशा पकड़ा जाता है और ग्रिशा को दूसर के बाहर बनी हुए एक बीलिडिंग में पहुंसता हैं जा पता चलता है कि यह कोई बर्ड की सेप में एक द्रोन है जिससे हमें पता चलता है कि यह कोई और गलती से अगर कुछ भी गडबर होता है तो यहाँ पर एक स्नाइपर तैनात किया गया है जो ट्रेंक्वेलाइजर गंच से ग्रिशा को किसी भी टाइम बेहोस कर सकता है और इतने बड़े और महेंगे सैटप के लिए ग्रिशा के फादर के पास बहुत सारे पैसे थे लेक कि अगलाया रो रही होती है अगलाया बताती है कि उसके फादर उसकी साधी एक रिच पर बोड़े आदमी से करना चाते हैं इसलिए वो बहुत दुखी है इस पर ग्रिशा कहता है कि ये तो अच्छी बात है बोड़ा जल्दी ही मर जाएगा और सारी दौलत तुम रख लेन एक दिन ग्रिशा चिकन सूप बनाने के लिए चिकन को चुरा लेता है क्योंकि यहां के वेजेटेरियन खाने से ये बोर हो चुका था ग्रिशा का फ्रेंड जब ग्रिशा से चिकन सूप मांगता है तो वो कहता है कि मैंने तो सारा चिकन सूप खतम कर दिया है तो वो कहता ह जलता है कि चिकन गायब है तो वो सभी घोड़े के रखवालों को इखटा करता है और उनको पूझता है कि बता दो कि किसने चिकन चुराया है नहीं तो रेंडमली में किसी को सलेक्ट करके उस पे कोड़े बरसाऊंगा एडवे ग्रिशा के फ्रेंड को उठा ले जाता है और फिर लिए ग्रिशा यहां पर भी किसी तरह की कोई सिंपै्थी पेस नहीं करता है उसको अभी भी किसी से कोई फरक नहीं पढ़ रहा होता है तोड़ी देर बाद में ग्रिशा का फ्रेंड उसको उसकी पीड पर मार के साइन दिखाता है जो की एक्च्छल में एक ग्रिशा लीजा के पास दोड़ के जाता है और उसको उसका अंडरवेर दिखाने को कहता है वो कहता है कि तुमारे पास फ्यूचर के अंडरवेर कहां से आगे वो उसके साथ जबरदस्ति करने लगता है लेकिन तभी वहाँ पे दूसरे विलेजर्स या फिर एक्टर्स आ जा है तो लीजा उसको माफ कर देती हैं कुस दिनों बाद में इस गाउम एक बहुत बड़ा फेस्टिवल होता है जिसमें ये कहा जाता है कि ये रात जिस लड़की या लड़के के साथ आप बिताओगे वही जिंदगी में आपका पार्टनर बन जाएगा इस फेस्टिवल में ग्रिशा को अगलाया मिलती हैं जो अपनी बुड़े आदमी से साधी की डेट नजदी काने की वज़े से परिशान थी और वो कह रही थी कि मैं नदी में कूद के सुसाइट कर दूँगी और वो नदी में कूदने के लिए चली जाती हैं डारेक्टर्स चाहते थे कि वो ग्रिशा को याद आता है कि वो सुसाइट करने की बात कर रही थी तो ग्रिशा अगलिया को बचानी के लिए नदी की तरफ जाता है और उसको सेव कर लेता है अगलिया कहती है कि तुमने मुझे क्यूं बचाया मुझे ऐसी जिन्दगी नहीं जीनी है लेकिन ग्रिशा उसक इस्ट्रक्शन पास की जाती हैं कि ग्रिशा तुम से मिलने आ रहा है, तुम लोग जल्दी से तयार हो जाओ, तो लीजा दूसरे सभी लोगों को छुपा लेती हैं और अपने आपको गाओ के कपड़ों में तयार रखती हैं, ग्रिशा लीजा को कहता हैं कि चलो मेरे साथ अगलिया से हट गया है और वो तुमारे में इंट्रेस्टेड हैं, इसलिए लीजा को अब उसके लव इंट्रेस्ट का रोल प्ले करना पड़ेगा, लीजा का ये नया रोल लीजा के असली बॉइफ्रेंड एलक्सी को पसंद नहीं आता, जो यहाँ पर लेंड ओनर के बेट इसलिए वो उसको डिस्ट्रेक्ट करने की कोसिस करती है, कंड्रोल रूम में अनेस्थीसिया स्नाइपर को कहती हैं कि अगर कुछ भी हो तो ड्रोन को शूट कर देना, लेकिन ठैंक्फुली एंड में ड्रोन ठीक हो जाता है, और सही तरीके से उड़ने लगता है, इधर अल अगलाया दोनों ही गुसा थे, क्योंकि एलेक्सिक की गल्फरेंड को ग्रिशा के साथ रोमांस करना था, और अगलाया को लीजा से रिप्लेस कर दिया गया था, दोनों एक दूसरे की तरफ एट्रेक्ट होते हैं, और इंटिमेट होने लग जाते हैं, ठीक उसी टाइम अगलाया जिसको सैट से बाहर निकाल दिया गया था, वो एक टीवी टॉप से निकाल देता हैं, इधर लीजा अपने बॉइफ्रेंड के इस बेहवियर से बहुत दुखी होती हैं, तो ग्रिशा उसको चीरप करने की कोसिस करता हैं, और उसके लिए के लिए के लिए के अगलाया जिसको सैट से बाहर निकाल दिया गया था, वो एक टीवी टॉक सो में जाकर ये इंटर्व्यू देती हैं, कि रश्या के रिचस्ट विजनसमेन के बेटे ग्रिशा को किड्नेप किया गया है, और वहाँ पर उसको बहुत बुरी तरह से रखा जा रहा है, रश्या हम इस पूरे सैटप को एक क्लाइमेक्स की पोजिशन तक पहुंचा सकते हैं, वो डिसाइड करते हैं कि अब इस गाव पे मंगोल्स का अटेक होगा, गाव में बहुत सारे मंगोल्स आते हैं, गाव वाले इनको फूड ओफर करते हैं, लेकिन मंगोल्स यहाँ पर कुछ गर परेक्टर ने प्रिपेर किया होता है, यह दुनों फाइट करते हैं, और सैन एक उस लड़की के झार ही काड़ देता है, जो कि फेक था, फादर का ऐसा सेक्रिफाइस दे के मंगोल्स उस लड़की को फ्री कर देते हैं, और दूसरी लड़की को अपने साथ ले जाने की प् करता हैं और कंट्रोल रूम में भी काफी disappointment हो जाता हैं लीजा गृषा को हेल पे लिए बुलाती रहती हैं लेकिन गृषा चला जाता हैं गृषा थोड़ी देर बाद में घुड़े पे बैटके आता है और मंगोल से थोड़ी fight करने के बाद में लीजा को वहां से घुड़े अब लीजा और गृषा गोड़े पे चलते चलते गाव की लिमिट से बाहर चले जाते हैं और वहां पर उनको एक modern petrol pump दिखता हैं जिससे गृषा काफी confused हो जाता हैं पोल खुलती हुई दे के लीजा सब बताने ही वाली होती हैं कि ठीक उसी टाइम स्लाइप पर tranquilizer से अगले दिन घृषा हॉस्पिटल में उठता हैं और उसके फादर उसको बताते हैं कि वो तीन महीने से कार एकसिडेंट के बाद में कोमा में था और आज ही होश में आया है गृषा अपनी वही लगजरी कार चला रहा है लेकिन अब वो उस कार को enjoy नहीं कर पा रहा नाइट उसको लीजा के पास ले जाता है ग्रिशा लीजा से मिलता है और कहता है कि उसने जो भी कहा वो सच है वो आज भी उससे प्यार करता है तो लीजा कहती है कि वो भी उससे प्यार करती है और दोनों मिलके किस करते हैं कुछ दिनों बाद में हम देखते हैं कि ग्रिशा के प्रजेक्ट में काम करेगा इसी के साथ ये मूवी खताम हो जाती हैं वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और थैंक्यों फॉर वाचिंग